इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं tamilnadu newsprint & papers के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 228.15 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में लगभग 1.34% जो है नीचे के लेवल पे हमें स्टॉक जो है कारोबार करता हुआ भी दिखाई दे रहा है। ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 220 से लेके ऑलमोस्ट 230 का ये वाला जो जोन रहे हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जोन है, क्योंकि स्टॉक जो है इसी लेवल पे आने के बाद मल्टीपल टाइम हमें यहीं से ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका है। तो इसके चलते ये वाला जो जोन रहेगा हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन रहेगा। अभी देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉक जो है यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देता हुआ दिखाई दे चुका था, लेकिन फिर ये ब्रेकआउट फेल हो चुका। फेल होने के बाद में यहाँ से अगेन हमें फॉल देखने को मिला, फिर यहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका था। अभी पिछले ती-, दो से तीन चार दिन से हमें अगर देखेंगे तो अदानी के सेक्टर्स के बहुत सारे स्टॉक्स में गिरावट हमें देखने को मिल रही है। इसके लिए निफ्टी में भी हमें गिरावट देखने को मिल रही है, तो बहुत सारे स्टॉक्स में भी हमें गिरावट देखने को मिल रही है। तो इसके चलते यहाँ पे भी हमें गिरावट देखने को मिल चुकी थी। अभी अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो यहाँ पे ग्रीन कैंडलस्टिक पैटर्न बनने दीजिए। कोई बुलिश पैटर्न बनने के बाद में आप जो इसके नीचे का छोटा सा स्टॉप लॉस रख के फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। इसके चलते फर्दर स्टॉक में अगेन हमें ऊपर की ओर तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। तो चलिए दोस्तों अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो अगर हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ में, तो यहाँ पे देखिए रेवेन्यू और प्रॉफिट में काफ़ी अच्छी ग्रोथ, काफ़ी अच्छा जंप हमें देखने को मिल रहा है। इसके चलते जल्दी स्टॉक में अगेन हमें ऊपर की ओर अच्छा खासा बाउंस देखने को मिल सकता है। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में फ्रेश एंट्री का प्लान करते हैं लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के लिए, तो आप जो है नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है इसमें एंट्री का प्लान बनाना है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट। देखिए दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप जो है फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। Forecast data is currently unavailable बता रहा है, तो इस पॉइंट को हम स्किप कर लेते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद में सर्च बॉक्स में हमें स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें TNPL का देखना है तो यहाँ पे TNPL सर्च करेंगे, tamilnadu newsprint & papers। यहाँ पे देखिए स्टॉक का नाम हमें दिखाई दे रहा है। इस पे हमें टैप करना है। टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। अगेन हम इस पे टैप करेंगे। टैप करने के बाद देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, चार्ट्स देख सकते हो, स्टॉक डिटेल्स भी आप यहीं पे देख सकते हो। हमने जस्ट इसका चार्ट पे एनालिसिस किया है तो हम यहाँ पे बाय पे टच करेंगे।
बाय पे टच करने के बाद देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे डिलीवरी का है और यहाँ पे इंट्राडे का है। डिलीवरी में आप तब बाय करेंगे जब आपको स्टॉक को बाय करके होल्ड करना होता है। और इंट्राडे क्या होता है, इंट्राडे यानी कि same day buy same day sell करना होता है कोई स्टॉक को, तो आप इंट्राडे में करेंगे। अभी के लिए हम डिलीवरी में ही देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें यहाँ पे जो है 200 क्वांटिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे 200 क्वांटिटी एंटर करेंगे। यहाँ पे लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो। जैसे कि स्टॉक की प्राइस चल रही है 229, अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं 225 पे तो यहाँ पे लिमिट में एंटर करके रखेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे जाएगी आपका ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है, मार्केट रेट यानी कि स्टॉक की जो भी करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हम यहाँ पे बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद यहाँ पे कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे हमें टच करना है। टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसीजर रहेगी, अगर आपको इंट्राडे में करना है तो सेम ऐसे ही आपको करना होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।